Welcome to my YouTube channel Anshu digital classes. दोस्तों, एम एस विंडोज का ये दूसरा क्लास है, इसमें हम desktop और icon के बारे में अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, desktop क्या होता है। desktop को हम स्क्रीन भी बोलते हैं, ठीक है। देखिए desktop क्या होता है। When we start computer then after display a rectangular area on the screen is called desktop. यानी जब हम computer को स्टार्ट करते हैं उसके बाद हमें एक रेक्टेंगुलर यानी आयताकार एरिया दिखाई देता है स्क्रीन पर, उसे ही हम desktop कहते हैं, ठीक है। ऐसे मैं एग्जांपल भी दूंगा अभी, अभी इसको केवल समझिए कि desktop क्या होता है, ठीक है। दूसरा है icon. देखिए, the small graphical picture on the screen is called icon. यानी स्क्रीन पर जो छोटा ग्राफिकल पिक्चर के रूप में होता है उसी को हम icon बोलते हैं, ठीक है। जो आपके desktop पे छोटे-छोटे icon दिखते हैं ना, उसी को हम icon बोलते हैं, ठीक है। There are four types of icon. Icon चार टाइप का होता है। पहला है सिस्टम icon, दूसरा है प्रोग्राम्स icon, तीसरा है डॉक्यूमेंट icon और चौथा है फोल्डर icon. तो चलिए इनके बारे में भी डिटेल में जानते हैं, ठीक है। पहला है सिस्टम icon. देखिए, those icon which is loaded automatically when we loads operating system is called system icon. Way icon जो अपने आप लोड हो जाते हैं जब हम ऑपरेटिंग सिस्टम को computer में लोड कर देते हैं, उसे ही सिस्टम icon कहते हैं। जैसे computer, recycle bin, control panel etcetera, ये जो है सब सिस्टम icon है। ऐसे मैं एग्जांपल भी दूंगा आगे, इसको समझिए पहले कि सिस्टम icon होता क्या है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम प्रोग्राम्स icon. देखिए, the icon of application is called program icon. यानी अप्लीकेशन का icon जो होता है उसी को हम प्रोग्राम icon कहते हैं। जैसे M S Word, M S Excel, typing master, Tally, E T C, ये जितने भी प्रोग्राम्स हैं इन्हीं के icon को हम प्रोग्राम्स icon कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है document icon. The created of any program is called document icon. यानी किसी भी प्रोग्राम के बनाए गए फाइल को डॉक्यूमेंट icon कहते हैं। इसको मैं समझाऊंगा अभी, आप इसको समझिए पहले, ठीक है। अगला है folder icon. Folder is a place where we can store any type of files as like photo, audio, video files etc। यानी फोल्डर एक जगह होता है जहां हम स्टोर करके रख सकते हैं किसी भी टाइप के फाइल को, जैसे कि photo, audio, video, files etc। इन सभी को स्टोर करके रखना हो तो हम किसका यूज करते हैं, फोल्डर का यूज करते हैं, ठीक है। Default colour of folder is yellow, यानी जो बाय डिफ़ॉल्ट फोल्डर का कलर होता है वो पीला कलर का होता है, ठीक है। तो चलिए हम इसको अच्छे से समझते हैं। देखिए, जैसे कि सबसे पहले मैंने आपको बताया कि desktop क्या होता है, तो ये रेक्टेंगुलर जो एरिया आपको पूरा दिख रहा है, इस पूरे एरिया को हम desktop बोलते हैं, ठीक है। icon चार टाइप का होता है। सिस्टम icon, देखिए ये यूजर्स फाइल है, computer है, रिसाइकल बिन है, कंट्रोल पैनल है, ये सब जो है सिस्टम icon है, यानी ये सिस्टम का icon है, ठीक है। दूसरा है प्रोग्राम्स icon. देखिए प्रोग्राम्स icon वो एप्लीकेशंस होते हैं जिस पे हम काम करते हैं, जैसे कि वर्ड, ये वर्ड है, ये एक्सेल है, ठीक है, टैली, टाइपिंग मास्टर, ये सब जो है प्रोग्राम्स icon है। देखिए अंतर क्या है दोनों में, यहाँ पे आपको एक एरो का साइन दिख रहा होगा, एक तीर जैसा दिख रहा है ना, तो ये जो है सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया गया है अलग से, इसलिए ये प्रोग्राम्स icon है, ठीक है। अगला है डॉक्यूमेंट icon. देखिए जैसे वर्ड और डॉक्यूमेंट icon में आपको अंतर दिख रहा होगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट icon उस icon को कहते हैं जैसे कि आप मान लीजिए वर्ड में काम किए हैं, ठीक है, वर्ड में कुछ भी आप लिख करके और उसको सेव करते हैं तो वो एक डॉक्यूमेंट बनता है, वही डॉक्यूमेंट को हम डॉक्यूमेंट icon कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, एक रिज्यूम है जो वर्ड में बना हुआ है, इसी को हम डॉक्यूमेंट icon कहते हैं, ठीक है। मान लीजिए एक्सेल में आप कोई फाइल बना लिए हैं और एक्सेल के फाइल को आप सेव कर लेंगे तो यहाँ पे एक्स दिखेगा, जिससे पता चलेगा कि ये भी एक डॉक्यूमेंट icon है, ठीक है। अगला है फोल्डर icon. देखिए फोल्डर का colour by default yellow colour का होता है, आप देख सकते हैं। और ये है फोल्डर जिसमें हम कुछ भी रख सकते हैं, जैसे कि ऑडियो, वीडियो, फोटोज़, सॉफ्टवेयर, ये सब रखने के लिए हम फोल्डर का यूज करते हैं, ठीक है।
अब देखिए कुछ और इम्पोर्टेंट है, इसको भी समझना है। जैसे कि आप नीचे एक ये पट्टी देख रहे होंगे रेड कलर का पूरा यहाँ तक जो लाइन है, इस पूरे पट्टी को जो है टास्क बार बोलते हैं। इसको ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका यूज हम आगे बताएंगे, ठीक है। और ये जो बिल्कुल कोने में आपको दिख रहा है स्टार्ट मेनू इसको बोलते हैं, विंडो की जो दिख रहा है, ठीक है ना। और जो यहाँ पे आपको दिख रहा है नोटपैड जैसे कि ओपन हुआ है, ये है करेंट एक्टिव एप्लीकेशन, यानी जो कुछ भी आप एप्लीकेशंस को ओपन करते हैं यहाँ से, वो एप्लीकेशन जो है टास्क बार में जो है करेंट एक्टिव के रूप में स्टोर रहता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो है टाइम इंडिकेटर है, यहाँ से हम computer में डेट एंड टाइम को जो है चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ जो है computer आपका कितना चार्ज है वो बताता है। यहाँ पे स्पीकर्स है, यानी साउंड को आप कम या ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं। ये है नेटवर्क कनेक्शन, यानी इंटरनेट का यूज करना हो, इंटरनेट का कनेक्ट करना हो। और यहाँ पे है ये नोटिफिकेशन एरिया, यानी यहाँ पे नोटिफिकेशन आता है, कोई भी सिस्टम में नोटिफिकेशन आएगा तो यहीं आएगा, ठीक है। ये है लैंग्वेज बार। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें। और अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में इस बेल icon को भी प्रेस कर लें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस न हो। मिलते हैं नेक्स्ट।